Hey guys and hope you all are doing well. मेरे पास में आज आ चुका है डिजिटेक का ऑल न्यू 8K action camera. एक affordable action camera finally Digitek ले आया है, जो कि गोकैम सीरीज के अंदर आता है। गोकैम डिजिटेक की फेमस सीरीज है, जिसके और भी एक्शन कैमरास की वीडियोस मैंने पहले अपने चैनल पे अपलोड करी है। ये एक one of the newer action camera है जो डिजिटेक ने अभी इंडियन मार्केट में रिवील किया है। ये 8K resolution पे वीडियो कर सकता है और 64 मेगापिक्सल के हाई रेजोल्यूशन फोटोज़ को भी क्लिक कर सकता है। अगर आप एक बाइकर हो, अगर आप एक डेली व्लॉगर हो, अपने लिए एक एक्शन कैमरा की तलाश कर रहे हो अफोर्डेबल प्राइस में 8K solution के साथ में, तो I think एक one of the best option for shooting photos and अपने व्लॉग्स के लिए हो जाता है। तो मैं आज इसके बारे में बात करूंगा, रिव्यू करूंगा, इसकी इमेज क्वालिटी देखेंगे किस तरीके की दिखती है हमें, व्लॉगिंग में किस तरीके का रिस्पॉन्स हमें देखने को मिलता है, वो सब हम इस वीडियो में जानेंगे। तो स्टार्ट करते हैं क्विकली एंड चलिए शुरू करते हैं गाइस, लेट्स गेट स्टार्टेड। तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ डिजिटेक के एक्शन कैमरा सीरीज़ के बारे में। तो डिजिटेक का गो कैम सीरीज़ है जिसमें मल्टीपल प्रोडक्ट्स अवेलेबल हैं। एक फुल एच डी वाले कैमराज हैं, फाइव के रेजोल्यूशन वाले कैमराज हैं, फोर के रेजोल्यूशन वाले कैमरा हैं और first time eight K resolution camera भी ब्रांड ने इंट्रोड्यूस कर दिया इंडियन मार्केट में। ये गो कैम ना D A C two zero one है, दो सौ एक इसका मॉडल नंबर है बाय the way. और अगर आप इंटरनेट पे देखेंगे तो इसको सर्च करने से you will able to found this camera. और इस टाइप के प्यारे से येलो कलर के पैकेजिंग में आता है ये। और जब आप इसे अनबॉक्स करते हैं तो अभी इसको क्विकली अनबॉक्स कर लेते हैं हम लोग। वैसे मैंने इसे पहले से ही ओपन करा था because I want to try this camera. तो सबसे पहले इसमें हमें ये एक यूज़र मैनुअल देखने को मिलती है इसकी। और ये जो कैमरा है ना, ये एप्लीकेशन के थ्रू भी कनेक्ट हो सकता है। तो इसका एक डेडिकेटेड ऐप है, I smart D V two app, ये प्ले स्टोर से आप डाउनलोड कर सकते हो और इसे वाया स्मार्टफोन भी कंट्रोल कर सकते हो। तो ये एक अच्छी फीचर हो जाता है। फिर इसके बाद यहाँ पे आप देखेंगे तो इस पर बॉक्स पे गो कैम की ब्रांडिंग आ जाती है और ये इसका कैरिंग बॉक्स हो जाता है बेसिकली। अनबॉक्स करते हैं हम इसे और सबसे पहले तो ऑफकोर्स आपको ये कैमरा देखने को मिलेगा। इस बार गोप्रो ने एक सोल्यूशन ये डाल दिया है कि इसे वाटरप्रूफ बनाया है कैमरे को। तो इसकी जो बॉडी है ना वो इटसेल्फ वाटरप्रूफ है। इस बारी कोई आपको अलग से वाटर हाउसिंग इसके अंदर देखने को नहीं मिलती है। नीचे क्वार्टर थ्रेड मिल जाता है, आप इसको प्रेस करेंगे तो उसकी बैटरी निकल जाएगी। और बैटरी भी इस बारी कंपनी आपको दो ऑफर कर रही है। वैसे जनरली गो कैम सीरीज़ के साथ में आपको दो बैटरीज ही मिलती हैं। और इस बार ही नई बैटरी इंट्रोड्यूस करी कंपनी ने, बड़ी बैटरी है, तेरह सौ पचास एम एच के साइज़ के साथ में आती है। इसका मतलब है लगभग 45 टू 50 मिनट के आसपास का बैकअप आपको रफली एक बैटरी पे मिल जाएगा। That I think it's really good deal. Plus जो चार्जिंग है वो टाइप सी के थ्रू होती है। इसमें टाइप सी पोर्ट दिया हुआ है, H D M I port भी दिया हुआ है। अगर आपको H D M I output लेना हो तो माइक्रो यू एस बी port मिलता है आपको। इसके अंदर हमें जो है वो एक माउंटिंग मिल जाती है, जो स्टैंडर्ड बेसिकली आपके बाइक पे लगने वाली माउंटिंग होती है, तो ये माउंटिंग आपको मिल जाती है। और इसके अलावा अदर माउंटिंग्स के सारे जो है साथ में ऑप्शंस आते हैं। लेंस की कैप भी आपको देखने को मिलती है। अगर आप मोटो व्लॉगर हो तो इसके हैंड स्ट्रैप्स भी आते हैं, कुछ स्ट्रैप्स भी एक्स्ट्रा साथ में दे रखे हैं। अगर आप माउंट करते हो कहीं पे इसको तो आप इसे लॉक इन कर सको अच्छे से स्ट्रैप से बांध करके, ठीक है। फिर इस कैमरा की दूसरी सबसे बड़ी खासियत है कि इसमें दो डिस्प्ले मिलती है, I P S दो डिस्प्ले मिलती है, पीछे भी एक डिस्प्ले है और आगे की भी एक डिस्प्ले है। तो अगर आप व्लॉग कर रहे हो तो आप एटलीस्ट खुद को देख सको, तो वो एक अच्छा सोने पे सुहागा हो जाता है। इस बार इसका वेट भी बोलूँ तो मैं पुराने वाले गो कैम से काफ़ी अच्छा है, तो यस एक डिसेंट वेट के अंदर हमें ये देखने को मिलता है। थोड़ा सा भारी है हल्का सा compare to previous generation because of नया सेंसर, नया लेंस का मॉड्यूल और बैटरी ज़्यादा है, तो इस वजह से हल्का सा ये आपको थोड़ा सा वेट में दिखेगा भारी कंपेयर टू प्रीवियस अगर आपने गोकैम यूज़ किया है। जो बैक डिस्प्ले है वो लगभग दो इंच की और आगे की डिस्प्ले आपको 1.2 इंच के साइज़ में देखने को मिलती है। 128 जीबी तक के कार्ड को अप टू सपोर्ट कर सकता है ये। बिल्ट इन इसमें Microphone मिल जाते हैं, तो इसमें अभी आप देखेंगे तो इस तरफ भी माइक आपको देखने को मिलेगा, स्पीकर भी है इसके अंदर, आगे की तरफ भी माइक देखने को मिलेगा, थ्री सिक्सटी सराउंडेड Microphone देखने को मिलते हैं। आप इसे ऑन करेंगे तो ये पूरी टच स्क्रीन डिस्प्ले है बाय द वे, तो हर एक चीज़ टच के थ्रू कंट्रोल हो जाती है। तो ये यहाँ पे ऑन हो गया और हर एक चीज़ आप बेसिकली टच के थ्रू कंट्रोल कर सकते हो। अगर आप मैं वीडियो रेजोल्यूशन की बात करूँ तो ये कैमरा 8K 30 frame, 6K 30 frame, 4K 60 और 30 फ्रेम, 2.7K 60 फ्रेम और फुल एच डी 120 फ्रेम्स तक रिकॉर्ड कर सकता है। इसके साथ साथ में इसमें बिल्ट इन 6 एक्सेस का जायरो स्टेबलाइजेशन यानी इलेक्ट्रॉनिक जायरो इलेक्ट्रॉनिक स्टेबलाइजेशन भी देखने को मिलता है। तो it is really really stable. तो दैट आई कैन से कि प्रीवियस जनरेशन से it is a really great camera for shooting your vlogs and videos. अगर आप मोटो व्लॉगिंग करते हो उसके लिए भी ये बढ़िया है। इसमें हमें एक और जो अच्छी चीज़ देखने को मिलती है दैट इज़ 64 मेगापिक्सल का हाई रेजोल्यूशन सेंसर। ये जो सेंसर है ये पिक्सल बिन करके आपको हाई रेजोल्यूशन की 64 मेगापिक्सल की इमेज निकाल के दिखेगा। That makes this small action camera is most affordable and most high resolution sensor camera. क्योंकि एज ऑफ नाउ गोप्रो भी 64 मेगापिक्सल नहीं आता, इंस्टा का भी कोई 60, सब लोग 50 मेगापिक्सल से ऊपर अपना रेजोल्यूशन नहीं क्रॉस करते। यहाँ पे बिकॉज ऑफ सेंसर साइज जो है उसका एडवांटेज है। यहाँ पे सेंसर जो है वो one by one over three का सेंसर यूज़ किया गया है और इसी वजह से इसमें 64 मेगापिक्सल का रेजोल्यूशन अचीव हो पाया। फोटोज़ के सैंपल अभी आपको स्क्रीन पे दिख रहे हैं, काफ़ी अच्छे हाई क्वालिटी की फोटोज़ ये खींच पाता है, डायनामिक रेंज भी काफ़ी अच्छी है, रिकॉर्ड कर पाता है एंड वीडियो में और फोटो में दोनों में ही इसके रिजल्ट अच्छे हमें देखने को मिलते हैं। In terms of quality of video that such great quality, क्योंकि डायनामिक रेंज काफ़ी अच्छी मेंटेन करता है, स्टेबलाइजेशन बढ़िया मिलता है, एफ ओ वी बहुत अच्छा है इस कैमरे का और साथ साथ में फोटो एंड वीडियो में दोनों में ही इसके ओवरऑल रिजल्ट्स काफ़ी अच्छे देखने को मिलते हैं। एक जो लास्ट फीचर मैंने आपको बताया था स्टार्टिंग में, that it can connect with your smartphone also. इसमें एक ऐप इंस्टॉल करके आप इसे स्मार्टफोन से पेयर करके और पूरा स्मार्टफोन से इसका प्रीव्यू देख सकते हो और रिमोटली पूरा ऑपरेट कर सकते हो। तो आई थिंक एक ऑन एंड ऑन काफ़ी अफोर्डेबल बढ़िया एक्शन कैमरा हो जाता है अगर आप एक ट्रैवल व्लॉगर हो या फिर अगर आप एक मोटो व्लॉगर हो या अपना एक एक्शन कैमरा चाहते हो अच्छी क्वालिटी का, तो do check out this Gocam DAC two zero one. इसके लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में ड्रॉप कर दूंगा। मुझे बताइएगा आपको अगर आपने परचेज किया कैमरा तो कैसा लगा। Thank you so much guys for watching this video. Stay tuned and keep shooting.